Finance इनके नतीजों का आज निफ्टी में इंतजार है और उससे पहले थोड़ा सुस्त है, दायरेबंद कारोबार यहाँ चार्ट्स पे दिख रहा है। कोई राय बन रही है नतीजों से पहले?
देखिए BAJAJ Finance का स्ट्रक्चर तो नेगेटिव अभी तक, क्योंकि यहाँ पे कंटिन्यूसली पिछले कुछ दिनों से मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है। मैं स्पेशली चार वीक की बात करूं तो अठहत्तर सौ से लेके हम 6700 तक का डिक्लाइन देख चुके हैं और इस डिक्लाइन के बाद स्ट्रक्चर तो वीक है बट कहीं ना कहीं नीचे में सपोर्ट आएगा। तो ध्यान रखिए आपके पास मंदी की पोजीशन है तो एक इंपॉर्टेंट ट्रेलिंग सपोर्ट स्टॉप लॉस रखें 6950, 6950 निकलेगा तभी इसकी मंदी खत्म होगी। और नई मंदी करनी चाहिए, यदि करते हो तो 6950 का लेवल ध्यान रखें और तेजी भी करनी है तो 6950 के ऊपर जाए तभी तेजी करें। तो स्ट्रक्चर वीक है बट इतनी बिकवाली के बाद अब बेचा नहीं जा सकता है। 6950 के लेवल को ध्यान रखें, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा यदि नई तेजी करनी है या मंदी को कंटिन्यू रखना है।
ऑलराइट, एक।